नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है नवयुग हिंदी व्याकरण तथा रचना। Class 10th के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर वन, रचना के आधार पर वाक्य भेद, इजी एक्सप्लेनेशन, सॉल्व एक्सरसाइज और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के साथ। स्टूडेंट्स, Class 10th की प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। उसके लिए आपको Hindi learning by Ashima Mahajan channel को फॉलो करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा और अगर अभी तक बेल आइकन हिट नहीं किया है तो उसे भी हिट कर लीजिए, क्योंकि आपके सारे चैप्टर आपको इस चैनल पर मिलने वाले हैं। चैप्टर्स के साथ साथ एमसीक्यूज, एमसीक्यूज के साथ साथ आपको बोर्ड के सारे सैंपल पेपर्स और कुछ भी ऐसा जो टेंथ क्लास से रिलेटेड है, सारा कुछ आपको, सारा कंटेंट आपको इसी चैनल पर मिलने वाला है और बहुत कुछ इस चैनल पर अपलोडेड भी है जो बच्चों की नज़र से अभी थोड़ा सा दूर है। तो मैं चाहती हूँ बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ें इस चैनल से और Class 10th के लेखन कौशल की सारी वीडियोस भी इसी चैनल पर अपलोडेड हैं, जिन्हें ज़रूर देखें। तो लिंक जो है प्लेलिस्ट का इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, जाकर फटाफट से चेक कर लीजिए। जो चैप्टर नहीं है वो इस साल अपलोड कर दिया जाएगा। आज व्याकरण का पहला चैप्टर है रचना के आधार पर वाक्य भेद। तो सबसे पहले वाक्य ही बच्चों को पता होना चाहिए, क्योंकि पहला क्वेश्चन आपके सामने है वाक्य किसे कहते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि सार्थक शब्दों के समूह को वाक्य कहा जाता है। ओके, सार्थक शब्दों के समूह को वाक्य कहा जाता है जो अपना अर्थ पूरी तरह व्यक्त कर सके। और वाक्यों को दो तरह डिवाइड किया जाता है, अर्थ के आधार पर, रचना के आधार पर। अर्थ के आधार पर नाइन्थ क्लास में हम पढ़ के आ गए हैं, टेंथ क्लास में रचना के आधार पर पढ़ेंगे। और रचना के आधार पर वाक्य भेद, रचना में कितने अल्फाबेट्स हैं? तीन। इसी से हम याद करते हैं कि रचना के आधार पर तीन ही वाक्य के भेद है। एक है सरल वाक्य, दूसरा है संयुक्त वाक्य और तीसरा है मिश्र वाक्य। सरल वाक्य के लिए बच्चों को एक ही बात याद रखनी है, इसमें एक ही कर्ता होता है, एक ही क्रिया होती है। ठीक है, इसे साधारण वाक्य भी कहा जाता है, याद रखिएगा, इसे साधारण वाक्य भी कहा जाता है। जिस वाक्य में एक ही उद्देश्य, एक ही विधेय हो, यानी कि एक ही कर्ता, एक ही सब्जेक्ट और एक ही वर्ब हो, उसे हम सरल वाक्य भी कहते हैं, साधारण वाक्य भी कहते हैं। एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, इसलिए मैं बार-बार लाइन रिपीट कर रही हूँ, सरल वाक्य को साधारण वाक्य भी कहते हैं। ठीक है, और सरल वाक्य, जो सरल वाक्य है वो छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा भी हो सकता है। जैसे विकास पत्र लिख रहा है, अब बात किसके बारे में हो रही है? विकास के बारे में। तो विकास यहाँ पर सब्जेक्ट का काम कर रहा है, ठीक है, तो विकास यहाँ पर उद्देश्य हो गया, यानी कि आपका सब्जेक्ट हो गया। ठीक है, विकास के बारे में जो बात की जा रही है, पत्र लिख रहा है, वो विधेय हो गया, यानी कि प्रेडिकेट हो गया। क्लियर स्टूडेंट्स? तो उद्देश्य और विधेय भी आपको अच्छे से पता होने चाहिए।
जैसे मैंने बोला उद्देश्य और विधेय के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँगी। उद्देश्य में जगदीश ने मोहन को अपना साथी चुना। उद्देश्य क्या हो गया? जगदीश ने, राइट। उद्देश्य किसके बारे में बात हो रही है? जगदीश के बारे में। बात हो क्या रही है? मोहन को अपना साथी चुना, ये विधेय हो गया आपका। तो उद्देश्य विधेय पता चल गया, वाक्य क्या होता है वो पता चल गया, रचना के आधार पे कितने भेद है वो पता चल गया। अब सुन लीजिए सरल वाक्य के बाद संयुक्त वाक्य, और संयुक्त वाक्य में एक ही चीज का ध्यान रखना है कि दो वाक्यों को जिस भी कनेक्टर के द्वारा जोड़ा जाएगा एक वाक्य बनेगा, उसे संयुक्त वाक्य कहेंगे। और वो कनेक्टर कैसे होंगे? जैसे कि बीच में आपको और लगा दिया, तथा लगा दिया, एवं लगा दिया, लेकिन लगा दिया, इसलिए लगा दिया, परंतु लगा दिया। तो यहाँ पर ये सारे जो बीच में कनेक्टर्स जुड़ेंगे वो आपके किसका काम करेंगे? जी हाँ, वो बीच में कंजक्शन का जो काम करेंगे वो संयुक्त वाक्य के अंतर्गत गिने जाएँगे। ठीक है, याद रखना है इन सारी चीजों को आपको ध्यान से। मिश्र वाक्य की बात आई तो मिश्र वाक्य में आपको क्या ध्यान रखना है? एक वाक्य दूसरे पे डिपेंड करता है, और इसमें प्रधान उपवाक्य और आश्रित उपवाक्य की भी बात समझाई जाती है। एक प्रधान वाक्य होता है, एक आश्रित होता है। उसके लिए पहले उपवाक्य क्या होता है बच्चों को ये पता होना चाहिए। तो जब किसी वाक्य में एक से अधिक वाक्यों का प्रयोग किया जाता है, जब किसी वाक्य में एक से अधिक वाक्यों का प्रयोग किया जाता है तथा वाक्य किसी योजक से जुड़े होते हैं तो वो सब वाक्य नहीं कहे जाते बल्कि उपवाक्य कहलाते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल दे रही हूं, गौरव ने मुझे बताया वह लड़का आज विद्यालय नहीं आया। अब गौरव ने मुझे बताया कि वह लड़का आज विद्यालय नहीं आया जिसने कल चित्रकला प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार जीता था। अब इसमें कितने सारे वाक्य हो गए ना। तो जब किसी वाक्य में एक से अधिक वाक्यों का प्रयोग किया जाता है तथा वाक्य किसी योजक से जोड़े जाते हैं, जैसे मैंने बोला गौरव ने मुझे बताया कि, की से जुड़ गया, तो वे सब वाक्य नहीं कहे जाएँगे बल्कि उपवाक्य कहलाएँगे। ठीक है, एक होता है प्रधान उपवाक्य। प्रधान उपवाक्य जो अपने आप में स्वतंत्र होता है, जिसकी क्रिया मुख्य क्रिया होती है और वो योजक से कभी जुड़ा नहीं होता, ध्यान रखिएगा, वो कनेक्टर से कभी नहीं जुड़ा होगा। आश्रित उपवाक्य हमेशा किसी ना किसी कनेक्टर से जुड़ा होता है, जैसे की से जुड़ा है, क्योंकि से जुड़ा है, ताकि से जुड़ा है, जिसने, जो, जिसे, इनसे जुड़ा होगा। इसके बाद जितना भी वाक्य लिखा गया होगा ना, की के बाद का वाक्य, वो सारे आश्रित उपवाक्य होते हैं। बस ये ट्रिक है, इजी ट्रिक, ठीक है। उससे पहले के सारे वाक्य प्रधान वाक्य होंगे, वो अपने आप में स्वतंत्र होंगे, ओके। और आश्रित उपवाक्य, मिश्र वाक्य समझ में आ गया, उसकी पहचान क्या है मिश्र वाक्य की, कि उसके बीच में कैसे कैसे वाक्य, कैसे वो लगे होंगे कनेक्टर्स मिश्र वाक्य में, जैसे क्योंकि लग गया, की लग गया, ठीक है। और मिश्र वाक्य में भी अब आश्रित उपवाक्य आ जाता है। आश्रित उपवाक्य के तीन भेद है, संज्ञा विशेषण और क्रिया विशेषण। अब जो संज्ञा उपवाक्य है उसकी पहचान क्या होती है, उसमें हमेशा समुच्चय बोधक अव्यय की से वाक्य जुड़ा रहेगा। तो जब भी की कनेक्टर से जुड़ा रहेगा हमने समझ लेना है कि यहाँ पर क्या हो गया, संज्ञा उपवाक्य। और कई बार की ना भी दिया हो तो बीच में यहाँ पर क्या आ जाएगा, कॉमा लगा होगा, ठीक है। जैसे अभिभावक जो कहते हैं, लेकिन मैंने की नहीं लगाया, कॉमा लगा दिया, सही है, तो वहाँ भी क्या हो जाएगा, संज्ञा उपवाक्य ही रहेगा। लेकिन वैसे संज्ञा उपवाक्य में ध्यान रखना है, राम ने कहा कि हम लड़ाई नहीं चाहते, तो की लग गया, पहचान लेना वहाँ पर कि आपका संज्ञा उपवाक्य। विशेषण उपवाक्य की पहचान के लिए क्या करना है, वहाँ पर हमेशा कनेक्टर लगे रहेंगे, जो, जिसने, जिन्होंने, जिसे, जिससे, जिसके लिए, जिनका, ये ज से जुड़े जितने भी हो जाएँगे वो सारे विशेषण में हो जाएँगे, जिससे हमें पता चल जाएगा। एक एग्जाम्पल बता रही हूँ, ये वही आदमी है जो कल मुझे मिला था, ये वही आदमी है जो कल मुझे मिला था, तो जो कल मुझे मिला था, तो जो के बाद जितना भी पीछे आ रहा है, जो कल मुझे मिला था, एक तो ये विशेषण है, दूसरा आश्रित है, तो विशेषण आश्रित उपवाक्य है, और इसके पहले का जितना भी वाक्य होगा कि ये वही आदमी है, ये प्रधान हो जाएगा, ठीक है। क्रिया विशेषण उपवाक्य, जिस आश्रित उपवाक्य का प्रयोग क्रिया विशेषण की तरह किया जाएगा, यहाँ पर भी क्रिया विशेषण एडवर्ब सारी ध्यान में रखनी है। अगर रीतिवाचक है, जैसे वह जैसे आया वैसे ही चला गया, तरीका बताया है यहाँ पर, तो रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, ठीक है। परिणाम, परिमाणवाचक में उतना खाओ जितना पचा सको, तो उतना खाओ, यहाँ पर परिमाण क्वांटिटी की बात हो गई। स्थानवाचक क्रिया विशेषण उपवाक्य, जिस शहर से वह आया है उसी शहर मुझे जाना है। फिर समयवाचक में जब मैं पढ़ता हूं तो मुझे नींद आने लग जाती है, इस प्रकार से। कारणवाचक में आज मैं नहीं आ पाऊंगा क्योंकि ट्रेन बंद है, तो ये सारे क्रिया विशेषण के उपवाक्य हैं, ठीक है। तो क्रिया विशेषण की पहचान आपको इस प्रकार से करनी है, adverb of manner, adverb of place, adverb of time, ठीक है। अब बात करते हैं वाक्य रूपांतरण की, यानी कि वाक्य को बदलना है, सरल वाक्य से संयुक्त में बदलना है। अब वाक्य सरल को संयुक्त में जब भी बदलना है तो बीच में हमें क्या लगाना है, जो अभी बताया। जैसे मैंने बोला आपको पहला एग्जाम्पल, साँझ होते ही, मान लीजिए शाम होते ही पक्षी घोंसले में आ गए, संयुक्त वाक्य बनाना है। अब वाक्य इस प्रकार से बनाना है, बीच में कनेक्टर जोड़ना है दो वाक्यों को जोड़ने के लिए, तो शाम हुई और पक्षी घोंसले में आ गए, तो और लग गया। इसी प्रकार से और भी जितने भी मैंने आपको संयुक्त वाक्य की पहचान बताई है, उस तरह की पहचान को ध्यान में रखकर आपको, क्योंकि हर एक में और तो नहीं लगेगा, तो उस तरह की पहचान को ध्यान में रखकर आपको वाक्य बदलने हैं। संयुक्त वाक्य से जब सरल में आओगे तो आपको बीच का और हटाकर एक ही संयुक्त वाक्य, एक ही सरल वाक्य बना देना है। फिर सरल वाक्य से मिश्र वाक्य बनाना है आपको। जैसे लिखा है स्वावलंबी व्यक्ति सदा सुखी रहते हैं। अब मिश्र वाक्य बनाना है, मिश्र वाक्य की पहचान आपको पता है, एक वाक्य से दूसरे पे डिपेंड कर रहा है, यानी कि जो व्यक्ति स्वावलंबी होता है वे सदा सुखी रहते हैं, है ना। तो आपको मिश्र वाक्य की पहचान के लिए याद रखनी है चीजें, वहाँ पर क्या-क्या चीजें लग सकती हैं मिश्र वाक्य के लिए, कनेक्टर्स, जो, या फिर जिसने, या फिर की, की नहीं लगेगा की, क्योंकि वो वहाँ पर संज्ञा उपवाक्य के अंतर्गत गिना जाएगा। ठीक है, तो आपको एक वाक्य दूसरे पे डिपेंड करना है, ये ध्यान में रखना है, और सारी जितनी भी क्रिया विशेषण की आइडेंटिटीज है वो सारी ध्यान में रखनी है। अब मैं प्रश्न अभ्यास की तरफ आगे बढ़ती हूँ क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा और बच्चों को नवयुग हिंदी व्याकरण का प्रश्न अभ्यास करवाना है। अगर आपको रचना के आधार पर वाक्य भेद या उपवाक्य की वीडियो समझनी है, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे दिया है, वहां जाकर अच्छे से बहुत सारे एग्जाम्पल के थ्रू अपना जो दिमाग है खोलकर अच्छे से वीडियो को सुनिएगा, समझिएगा, ताकि ये टॉपिक जो है आपको पूरी तरह क्लियर हो जाए और चार में से चार नंबर आपके पक्के बन जाएं। तो आइए सबसे पहले प्रश्न अभ्यास का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब जैसे आपके सामने प्रश्न है, <clears throat> मैंने एक व्यक्ति को देखा जो बहुत लंबा था। अब बताइए सरल वाक्य में चेंज करना है तो आपका सरल वाक्य क्या होगा? मैंने एक बहुत लंबे व्यक्ति को देखा था। ठीक है, यह एक प्रचलित प्रथा थी कि जब राजपूत युद्ध भूमि से जीतकर लौटता तो उसका स्वागत होता था। अब यहाँ पर एक ही सरल वाक्य बनाना है, बीच में कनेक्टर की नहीं जुड़ा होना चाहिए। तो कैसे बनाएंगे? प्रचलित प्रथा के अनुसार राजपूत के युद्ध भूमि से जीतकर लौटने पर उसका स्वागत होता था। अध्यापक चाहता है कि उनके शिष्य अच्छे बने, तो अध्यापक अपने शिष्यों को अच्छा बनाना चाहता है। जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, परिश्रम करने वाले छात्र उत्तीर्ण हो गए। ठीक है, सेकंड, निम्नलिखित वाक्यों को मिश्र वाक्य में बदलना। मैंने एक मोटा ताजा सांड देखा। अब आपको बदलना है मिश्र वाक्य में, और मिश्र वाक्य की पहचान जो कि लगा दिया बीच में, जैसे मैंने एक सांड देखा जो कि मोटा ताजा था। ठीक है, उसने नौकरी के लिए प्रार्थना पत्र लिखा, उसने प्रार्थना पत्र लिखा जो कि नौकरी के लिए था। ठीक है, निम्नलिखित उपवाक्यों का भेद कोष्ठक में लिखिए। वह जो सामने खड़ा है मेरा बेटा है। अब जो लग गया कौन सा हो गया? जो सामने खड़ा विशेषण उपवाक्य हो गया, आपने सामने लिख देना विशेषण उपवाक्य। जिसने तुम्हें मूर्ख बनाया है वह यही है, तो हो गया विशेषण उपवाक्य। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, उद्देश्य और विधेय। जैसे कि मैंने आपको बताया, हमने इस वर्ष दशहरे का उत्सव उत्साह से मनाया, तो बात किसके बारे में हो रही है? हमने के बारे में। हमने आपका उद्देश्य हो गया, बाकी सारा विधेय हो गया। गोदान मुंशी प्रेमचंद की कालजयी रचना है, बात किसके बारे में हो रही है? गोदान के बारे में। गोदान उद्देश्य है, बाकी सारा आपका विधेय है। निम्नलिखित वाक्यों में सरल और संयुक्त वाक्य छांटनी है। उसे घर से निकलते ही बस मिल गई, सरल वाक्य हो गया आपका। फिर आप अंदर जाइए और बैठ जाइए, और लग गया बीच में, संयुक्त वाक्य हो गया आपका। ठीक है, मैंने सब्जी मंडी से केले तथा संतरे खरीदे, बीच में तथा लग गया, तो क्या हो गया? आप कहोगे मैडम ये तो संयुक्त हो गया। नहीं, यहाँ पर दो वाक्य नहीं जुड़ रहे, ये दो चीजें जुड़ी हैं। मैंने सब्जी मंडी से केले तथा संतरे खरीदे, सरल वाक्य ही रहेगा आपका। ठीक है, तुम घर जाकर अपना गृह कार्य और लेखन कार्य पूरा करो, तो दो काम करने को कहा है उसने, ये संयुक्त वाक्य हो गया। मैं किसी के मुंह से किंतु नहीं सुनना चाहता, तो सरल वाक्य है आपके।
वह दिल्ली या मुंबई गया है। अब बताइए वह दिल्ली या मुंबई गया है। मैं ये नहीं कहा वह दिल्ली गया है या मुंबई से लौट आया है, मैंने दो शहरों के बीच में या लगाया है, तो यहाँ पर सरल वाक्य रहेगा आपका। बाढ़ या सूखा आना इस देश के भाग्य में है, तो सरल वाक्य है आपका। वह घर पहुँचते ही बीमार पड़ गया, सरल वाक्य है आपका। भूकंप में जान और माल की बहुत हानि हुई, जान अलग है माल अलग है, संयुक्त वाक्य हो गया आपका। मैदान में बच्चे और युवक सभी खेल रहे हैं, बच्चे अलग हैं युवक अलग है और बीच में लगा है, संयुक्त वाक्य हो गया आपका। मैं घर जाकर फिल्म देखने जाऊँगा, तो सरल वाक्य है आपका। रात हुई किंतु चाँद नहीं निकला, किंतु लग गया बीच में, रात हुई किंतु चाँद नहीं निकला, संयुक्त वाक्य हो गया आपका। और आज चाँद का दिन वैसे ही है, ईद है, ईद सबको मुबारक हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाइए। निम्नलिखित सरल वाक्यों को संयुक्त वाक्य में बदलिए। भीड़ भाड़ के कारण मैंने आने का कार्यक्रम रद्द कर दिया। अब भीड़ भाड़ के कारण मैंने आने का कार्यक्रम रद्द कर दिया, इसको चेंज किसमें करना है? संयुक्त वाक्य जाने की कनेक्टर जोड़ना है बीच में। वहाँ पर भीड़ भाड़ है इसलिए हमने वहाँ आने का कार्यक्रम रद्द कर दिया। सर्वोत्तम पुस्तक होने के कारण हम इसे ही पढ़ेंगे। ये सर्वोत्तम पुस्तक है इसलिए हम इसे ही पढ़ेंगे, ठीक है, इसलिए लग गया ना बीच में। वह बीमार डॉक्टर के पास इलाज कराने गया है, वह बीमार है इसलिए डॉक्टर के पास इलाज कराने गया है। क्लियर? इसलिए संयुक्त वाक्य में आता है, याद रखना, और आता है, तथा आता है, या आता है, एवं, किंतु, अतः, ये सब इसमें आएँगे। खराब ट्यूब जल ना सकी, वह ट्यूब खराब है इसलिए जल ना सकी। अब संयुक्त वाक्यों को सरल वाक्य में बदलना है आपको। हाथ पर चोट लगी थी इसलिए खेल ना सका, अब सरल वाक्य एक ही बनाना है, हाथ पर चोट लगने के कारण खेल ना सका, ठीक है। वह गाय सुरेश की और बहुत दुधारू है, सुरेश की वह गाय बहुत दुधारू है, दुधारू मतलब दूध देने वाली। वह दुबला पतला था इसलिए भारी भरकम सामान ना उठा सका, दुबला पतला होने के कारण भारी भरकम सामान वह ना उठा सका, ठीक है। निम्नलिखित वाक्यों को मिश्र वाक्य में बदलना है। वहाँ एक छोटे से गाँव के चारों ओर जंगल था। अब एक छोटा गाँव था जहाँ चारों ओर जंगल था। कहाँ बात हो गई है? स्थानवाचक की बात हो गई, यानी कि मिश्र वाक्य के अंतर्गत ही तो आया। वह गाँव में जाकर बीमार हो गया, वह गाँव गया जहाँ वह बीमार पड़ गया। वह दो दिन घर में रहा और सबका प्रिय बन गया। दो दिन घर में रहने के बाद वह दो दिन घर में रहा और सबका प्रिय बन गया। और लगा हुआ है, हमें मिश्र वाक्य बनाना है, क्योंकि वह दो दिन घर में रहा इसलिए सबका प्रिय बन गया, ठीक है। या चूंकि लिख सकते हो। खेत में चरने वाली भैंस घीसू की थी। जो गाय खेत में, जो भैंस खेत में चर रही थी वह घीसू की थी, ठीक है। गली में शोर सुनकर सब बाहर आ गए। जब गली में सबने शोर सुना तो सब बाहर आ गए। नेक्स्ट, अब कुछ आपके क्वेश्चन जो हैं गत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न आपके सामने आएँगे, अब उनको भी थोड़ा सा अभ्यास कर लेते हैं, गत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न, ठीक है। जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन तो आपके सामने यही है कि सब नर नारियों ने उस सुंदर कार्यक्रम को ध्यान से देखा, इसमें उद्देश्य बताना है। सब नर नारियों ने, ये आपका उद्देश्य होगा, बाकी आपका सारा विधेय हो गया। श्रोता कवि सम्मेलन में शांतिपूर्वक बैठे रहे, बात हो रही है श्रोता के बारे में, श्रोता उद्देश्य है, बाकी सारा विधेय है। भव्य समारोह देखकर मेरा मन खिल उठा, ध्यान से सुनिएगा, भव्य समारोह देखकर मेरा मन खिल उठा, बात हो रही है मेरे मन की, मेरा मन उद्देश्य हो गया, भव्य समारोह देखकर खिल उठा, ये विधेय हो गया, ठीक है। सभी विद्यार्थियों ने शिक्षक दिवस पर अनेक कार्यक्रम प्रस्तुत किए, सभी विद्यार्थियों ने, आपका हो गया उद्देश्य, बाकी सारा विधेय। सभी लोगों ने वह सुंदर दृश्य देखा, सभी लोगों ने उद्देश्य, वह सुंदर दृश्य देखा, विधेय। वीर हनुमान ने उद्देश्य, सोने की लंका को जला दिया, विधेय। पुलिस के जवानों ने उद्देश्य, देखते ही देखते सभी आतंकवादियों को मार गिराया, विधेय। सुंदर पुष्प को देखकर मेरा मन प्रसन्न उठा, तो मेरा मन आपका उद्देश्य हो जाएगा और सुंदर पुष्प को देखकर प्रसन्न उठा आपका विधेय हो जाएगा। रेखांकित उपवाक्य का नाम बताओ। वह अध्यापक था जो कल यहाँ आया था। अब आप ही बताइए, जो कल यहाँ आया था, जो लग गया ना बीच में, क्या बताया था आपको, ये विशेषण उपवाक्य है, ठीक है। उपवाक्य छांटने हैं, उनके नाम बताने हैं। वह जहां जहां जाता है कोई ना कोई समस्या वहां खड़ी कर देता है, तो वह जहां जहां, मतलब ये स्थान की बात हो रही है, क्रिया विशेषण आ जाएगा आपका। जहां जहां वह गया, उपवाक्य छांटना है और उनका नाम बताना है, क्रिया विशेषण भी है और वैसे भी आप लिख सकते हैं उपवाक्य छांटिए, उनके नाम भी बताइए। तो वह जहां जहां जाता है, ठीक है, जहां जहां वह गया उसका भव्य समान हुआ, तो स्थानवाचक ही तो हुआ ही है क्रिया विशेषण, तो जहां जहां वह गया को अंडरलाइन कर सकते हैं आप, किसके लिए, उपवाक्य छांटने के लिए। निम्नलिखित वाक्यों में आश्रित उपवाक्य अलग करके बताना है वो किस प्रकार का। महेश बोला कि मैं कल केरल जा रहा हूं, की के बाद का आश्रित हो गया और संज्ञा उपवाक्य है ये आपका, संज्ञा आश्रित उपवाक्य, ठीक है। आपका वह लड़का कहाँ है जो कल छत से गिर पड़ा था, जो कल छत से गिर पड़ा था, तो विशेषण हो गया आपका, आश्रित उपवाक्य है ये, विशेषण आश्रित उपवाक्य, ठीक है। वे सैनिक कहाँ हैं जिन्होंने शत्रु के वायुयान गिराए थे, जिन्होंने, विशेषण ही है, आपको सिखा दिया था। अंग्रेज जान गए थे कि भारत को स्वतंत्रता देनी पड़ेगी, की लग गया बीच में, तो की की जगह आपको पता ही है, सिखा दिया, की जहां भी आएगा आंखें बंद करके संज्ञा आश्रित उपवाक्य लिख देना है आपको। रामदयाल ने कहा कि मैं विपत्ति में सदा आपका साथ दूंगा, संज्ञा। जीवन में ऐसे बहुत से अवसर आएंगे जब तुम्हारी याद आएगी, क्रिया विशेषण, ठीक है, क्योंकि जब तुम्हारी याद आएगी, टाइम की बात हो रही है यहाँ पर, तो क्रिया विशेषण लिखेंगे हम यहाँ पर, ठीक है। मेरे जीवन का मुख्य उद्देश्य है कि ज्ञान अर्जन करूं, संज्ञा, ओके।
वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाए बिना बिल्कुल मत जाना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर किए बिना बिल्कुल मत जाना। जहां जहां हम गए हमारा बहुत सम्मान हुआ, तो जहां जहां हम गए क्रिया विशेषण उपवाक्य हो गया आपका। जब प्रशांत मेरे पास पहुंचा तब लगभग पांच बजे थे, टाइम की बात हो रही है तो है तो क्रिया विशेषण उपवाक्य ही है, हो गया आपका, मिश्र वाक्य के अंतर्गत आ जाएगा आपका। ऐसा कोई नहीं है जो कुश्ती में खली को जीत सके, जो विशेषण उपवाक्य हो गया आपका। मैंने देखा कि संज्ञा उपवाक्य हो गया। मैंने निश्चय किया कि संज्ञा हो गया। जो विद्यार्थी अपना समय गंवाते हैं वे एक दिन बहुत पछताते हैं, तो विशेषण हो गया। वह लड़का जिस तरह चल रहा है उस तरह किसी स्वस्थ व्यक्ति को नहीं चलना चाहिए, विशेषण। संदीप ने देखा कि एक सांप रेंगता हुआ घास में छिप गया, संज्ञा। वह गोरा लड़का जहां खड़ा है वहां बड़ी धूप है, क्रिया विशेषण हो गया। जो लोग दूसरों के साथ मीठा बोलते हैं उन्हें सब प्यार करते हैं, विशेषण हो गया। मेरे पिताजी चाहते थे कि मैं एक अच्छा वकील बनूं, संज्ञा हो गया। जो वीर और साहसी होते वे अपने प्राणों की भी चिंता नहीं करते, विशेषण हो गया आपका। वह ऐसे अटक अटक कर बोल रहा है जैसे उसके मुंह में घाव है, तो वह ऐसे अटक अटक कर बोल रहा है जैसे उसके मुंह में घाव है, तरीका बताया, ये क्रिया विशेषण होगा ये। वे लोग कभी लोकप्रिय नहीं हो सकते जो कुटिल होते हैं, वे लोग जो लग गया जो कुटिल होते हैं, विशेषण हो गया आपका। प्रधान उपवाक्य छांट रहे हैं। अब आपको बताया ही है कि योजक के पीछे वाला जितना भी वाक्य है वो सारा आश्रित है, उसके पहले वाला सारा प्रधान है। मैंने उसे पुकार कर कहा कि अभी उधर मत जाओ, तो की से पहले का वाक्य क्या है? प्रधान। मैंने उसे पुकार कर कहा। इन्हें क्षमा करें क्योंकि इनसे अनजाने में भूल हो गई है, क्योंकि बीच में लग गया, क्योंकि के बाद वाला सारा आश्रित हो गया, इससे पहले वाला सारा प्रधान हो गया। आप यहाँ के मुखिया है, को नहीं जानता, आप यहाँ के मुखिया प्रधान हो गया, क्योंकि प्रधान वाक्य अपने आप में स्वतंत्र होता है। जो संतोषी होते हैं वे कभी धन संबंधी चिंताओं से पीड़ित नहीं होते। अब जो संतोषी होते हैं पहले लग गया जो, है ना, जोजक पहले लग गया, कनेक्टर पहले लग गया, अब प्रधान क्या होगा? वे कभी धन संबंधी चिंताओं से पीड़ित नहीं होते। रचना के आधार पर वाक्य भेद बताए। मैंने पाठ पढ़ा था, सरल वाक्य हो गया। राधा पाठ पढ़कर सो गई, सरल वाक्य हो गया। निम्नलिखित वाक्यों को सरल वाक्य में बदलना बच्चों। भगत सिंह जो एक क्रांतिकारी देशभक्त था, स्वतंत्रता की वेदी पर बलि हो गया। अब बात हो रही है किसके बारे में? क्रांतिकारी देशभक्त भगत सिंह स्वतंत्रता की वेदी पर बलि हो गया। सरल वाक्य बना दिया हमने। वह पुस्तकालय गया और वहां उसने महाभारत पढ़ी। उसने पुस्तकालय जाकर महाभारत पढ़ी। एक धमाका हुआ और चारों ओर चीख पुकार मच गई। एक धमाके से चारों ओर चीख पुकार मच गई। उसने मेहनत तो की पर कोई अनुकूल परिणाम उसके हाथ नहीं लगा। उसे मेहनत के अनुकूल परिणाम हाथ नहीं लगा। बस। बच्चे ने खाना खाया और सो गया। बच्चा खाना खाकर सो गया। सरल वाक्य बनाना है ना। ये मेरी पुस्तक है, इसे सभी पसंद करते हैं। मेरी ये पुस्तक सभी पसंद करते हैं। जो मनुष्य अनपढ़ है उसके लिए इस प्रश्न का उत्तर संभव नहीं। अनपढ़ मनुष्य के लिए इस प्रश्न का उत्तर संभव नहीं। मुझे ऐसा मित्र चाहिए जो सुख दुख का साथी हो। मुझे सुख दुख में साथ देने वाला मित्र चाहिए। देश को ऐसे युवा चाहिए जो अनुशासित हो। देश को अनुशासित युवा चाहिए। ओके, निम्नलिखित वाक्यों को मिश्र वाक्य में बदलना है बच्चों।
बुद्धिमान एवं दूरदर्शी मनुष्य के लिए संसार में कुछ भी दुर्लभ नहीं है। अब मिश्र वाक्य है, जो बुद्धिमान एवं दूरदर्शी होते हैं उनके लिए संसार में कुछ भी दुर्लभ नहीं है। वह उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए विदेश गया, उसे उच्च शिक्षा प्राप्त करनी थी इसलिए वह विदेश गया। साहसी व्यक्ति के लिए कोई भी कार्य दुष्कर नहीं होता। जो व्यक्ति साहसी होते हैं उनके लिए कोई भी कार्य दुष्कर नहीं होता। मैंने एक बहुत अच्छा शब्दकोश देखा, मैंने एक मैंने जो शब्दकोश मैंने देखा वह बहुत अच्छा था, ठीक है। घोड़े की सवारी करने वाला मैदान में गिर पड़ा। अब घोड़े की सवारी करने वाला मैदान में गिर पड़ा। जो घोड़े की सवारी कर रहा था वह मैदान में गिर पड़ा। छात्र परिश्रम करने से जीवन में सफल होते हैं। जो छात्र परिश्रम करने से जीवन में सफल होते हैं। छात्र परिश्रम करते हैं इसलिए जीवन में सफल होते हैं। उसने बहुत महँगी कार खरीदी है। उसने एक कार खरीदी है जो बहुत महँगी है। निर्भीक के लिए कुछ भी डरावना नहीं है, यानी कि जो निर्भीक होता है उसके लिए कुछ भी डरावना नहीं है। यहाँ पहले मेरा खेत था किंतु अब यहाँ विद्यालय बन गया है। तो अब क्या लिखोगे? पहले यहाँ क्या था, खेत था, किंतु अब यहाँ विद्यालय बन गया। अब बनाना क्या है इसका? मिश्र वाक्य बनाना है, यानी कि जहाँ पहले मेरा खेत था अब वहाँ विद्यालय बन गया, किंतु को हटा देना आपको, ठीक है। वह प्रातःकाल होते ही अपने काम पर लग जाता है। जब प्रातःकाल होता है तब वह अपने काम पे लग जाता है। जब जैसे ही प्रातःकाल होता है वह अपने काम पर लग जाता है, ठीक है। संयुक्त वाक्य बदलिए। ये विद्वान है तुम नितांत मूर्ख हो, बीच में कनेक्टर लगाने हैं अब। ये विद्वान है और तुम नितांत मूर्ख हो। मैं नई कार खरीदूँगा परंतु पुरानी कार नहीं खरीदूँगा। पुलिस को जैसे पुलिस को देखते ही उसे पसीना छूट गया। उसने पुलिस को देखा और पसीना छूट गया। मैं प्लेटफॉर्म पर खड़ा रेलगाड़ी की प्रतीक्षा कर रहा था। मैं प्लेटफॉर्म पर खड़ा था और रेलगाड़ी की प्रतीक्षा कर रहा था। <coughs> सॉरी। टोपी वाला बाबू कहाँ गया? अब टोपी वाला बाबू कहाँ गया? अब आप सोचिए, अगर इसका संयुक्त वाक्य बनाने के लिए दिया वैसे तो ये टोपी वाला बाबू कहाँ गया, लेकिन इसका अगर मिश्र बनाना हो तो कैसे बनेगा? वह बाबू कहाँ गया जिसने टोपी पहनी थी। लेकिन इसका संयुक्त बनाना है तो आप लिखेंगे वह टोपी वाला बाबू है परंतु वह कहाँ चला गया। ओके। तुम बस रुकने के स्थान पर चले जाओ। तुम संयुक्त वाक्य में बदलना, तुम बस रुकने के स्थान पर चले जाओ। तुम वहाँ जाओ जहाँ बस रुकती है, ठीक है। तेज चलने पर भी मैं खाना बनाकर अपने काम पर चल चली गई। मैंने खाना बनाया और अपने काम पर चली गई। तेज चलने पर भी हम गाड़ी नहीं पकड़ सके। हम तेज चले परंतु गाड़ी नहीं पकड़ सके। बीच में कनेक्टर ही तो लगाना है संयुक्त वाक्य का। मैंने जब उसकी दशा देखी तो मेरा दिल भर आया। मैंने उसकी दशा दिखी देखी और मेरा दिल भर आया। तुम छत पर जाकर छोटे भाई को पतंग उड़ाना सिखाओ। तुम छत पर जाओ और छोटे भाई को पतंग उड़ाना सिखाओ।
एक वाक्य था आपका पीछे, जैसे एक एग्जाम्पल था। चलिए यहाँ पर आपका टॉपिक तो फिनिश हो गया पूरी तरह, फिर भी कोई कंफ्यूजन अगर आपको रह गई हो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाना। चैप्टर टू लेकर जल्दी ही आपके सामने प्रेजेंट होंगे। कोई दिक्कत आ रही हो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अभी तक आपको चैनल अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। Good bye students.